हाय फ्रेंड्स, आज मैं लेके आई हूँ आपके लिए व्रत स्पेशल हलवा की रेसिपी। इसको बनाना बहुत ही इजी है, आप बहुत ही कम समय में इसको बना के तैयार कर सकते हैं। व्रत के लिए बहुत ही यूजफुल रेसिपी है, इसको ट्राई ज़रूर कीजिएगा। अगर रेसिपी अच्छी लगे फ्रेंड्स तो मेरे वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो आइए हलवा की रेसिपी शुरू करते हैं। हलवा बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे एक कढ़ाई चढ़ा दी है। कढ़ाई हमारी गर्म हो चुकी है तो मैंने उसमें डाल दिया एक से डेढ़ चम्मच देसी घी। और यहाँ पे मैंने कुछ ड्राई फ्रूट्स काट के रखे हैं, जैसे मैं काजू, बादाम और पिस्ता। आपको जो भी ड्राई फ्रूट्स पसंद है आप उसमें डाल सकते हैं, जैसे किशमिश हुआ और जो भी आपको पसंद है आप डाल दीजिए। तो अब हम इसको भून लेंगे, मीडियम फ्लेम पे भूनना है, हाई फ्लेम ना करें और मीडियम फ्लेम पे हमें भून लेना है इसको। तो अब मैंने यहाँ पे ले लिया है पपीता। पपीता को मैंने छील के कद्दूकस कर लिया है और आप चाहे तो इसको बॉयल भी कर सकते हैं। तो आपको जैसे पसंद हो आप उस तरीके से इसको बना सकते हैं। तो मैंने पपीते को छील के और उसका, उसको कद्दूकस कर लिया है और आप चाहे तो पपीते का पीस काट के उसको बॉयल भी कर सकते हैं। और मैं इसको भून लूँगी अच्छे से। तो हमें बहुत ही अच्छे से इसको भून लेना है। लगातार चलाते हुए मीडियम फ्लेम पे आप इसको भून लें। आप चाहें तो ड्राई फ्रूट्स आप बाद में भी डाल सकते हैं। मैंने थोड़ा रोस्ट करके डाला है। तो ये हमारा पपीता जो है अब अच्छे से भून चुका है, आप देख सकते हैं इसका कलर चेंज हो गया है। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें डाल देंगे दूध। मैंने यहाँ पे दो गिलास दूध डाला है। अगर आप मावा डालते हैं तो दूध कम डालें। तो मैंने यहाँ पे दो गिलास दूध डाला है और इसको आप मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे। ये देखिए, आप चाहे तो इसमें पनीर भी डाल सकते हैं। तो अब हम इसको मीडियम फ्लेम पे पकने के लिए छोड़ देंगे। आप इसमें इलायची पाउडर भी डाल सकते हैं, उससे बहुत बढ़िया फ्लेवर आ जाएगा। दूध मैंने इसलिए बढ़ा के डाला है कि दूध जो है वो खोया का काम करेगा, यानी कि मावा का काम करेगा, इसलिए मैंने दूध थोड़ा ज़्यादा डाला है। तो अब हम स्वाद अनुसार चीनी डाल देंगे। आप मीठा कम या ज़्यादा अपने हिसाब से रख सकते हैं। तो यहाँ देखिए दूध हमारा अच्छे से सूख चुका है, यानी कि दूध जल चुका है। तो बहुत ही स्वादिष्ट ये हलवा बनता है, तो आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा। तो ये देखिए थोड़ा सा और पका लेंगे इसको और पप, पपीता भी जो है वो सॉफ्ट हो चुका है अच्छे से, बिल्कुल परफेक्ट तरीके से बन के तैयार हो चुका है। तो अब हम गैस ऑफ कर देंगे और सर्व कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे हलवा एकदम पूरी तरीके से बन के तैयार हो चुका है। तो बहुत ही टेस्टी होता है, बहुत ही यम्मी होता है। आप इसको फास्ट के लिए ज़रूर बनाइएगा, बहुत ही ज़्यादा आपको यूजफुल है ये वीडियो। तो अगर रेसिपी अच्छी लगे फ्रेंड्स तो मेरे वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा, सावन चल रहा है तो सोमवार के व्रत में आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा इसको, आपको बहुत पसंद आएगा ये हलवा। तो फिर मिलते हैं एक अगले नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।